हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे इंट्रोडक्शन फॉर एक्सरसाइज 11.2 Chapter-11 Algebra. अभी तक हमने सीखा था एक्सप्रेशंस क्या होते हैं। ऐसा नंबर जिसमें हम वेरिएबल्स का इस्तेमाल करते हैं उसको एक्सप्रेशंस बोलते हैं। जैसे कि हमने लिखा था टी प्लस फोर, ये हमारा एक्सप्रेशन है। टू वाई प्लस थ्री, ये हमारा एक्सप्रेशन है। इसी तरह से three z upon two plus six, ये भी हमारा एक एक्सप्रेशन है। तो इन एक्सप्रेशंस के बारे में हम जानते हैं। आज हम क्या सीखेंगे कि इन एक्सप्रेशंस का प्रैक्टिकल कैसे होता है, यानी कि हम अपनी डेली लाइफ में इनका इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो इसको हम एक एग्जाम्पल से सीखेंगे। तो यहाँ पे एग्जाम्पल फर्स्ट ले लेते हैं हम। तो यहाँ पे हमने एग्जाम्पल लिया I have four more marbles than Rahul, यानी मेरे पास राहुल से चार ज्यादा कंचे हैं। तो अब हमें इसका एक्सप्रेशन लिखना है, तो कैसे लिखेंगे? यहाँ पे देखो, इसको अगर हम गौर से पढ़ें तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, I have four more, यानी मेरे पास चार ज्यादा हैं। अगर राहुल के पास एक मार्बल है तो मेरे पास कितने होंगे, चार ज्यादा होंगे, यानी कि पांच होंगे। और इसी तरह से अगर राहुल के पास दो हैं तो हमारे पास कितने होंगे, सिक्स, क्योंकि चार ज्यादा हैं। इसी तरह से अगर राहुल के पास थ्री है तो मेरे पास कितने होंगे, थ्री प्लस फोर, जो कि आएगा सेवन। तो अगर हम, चूंकि यहाँ पे राहुल का तो दे नहीं रखा है कि उसके पास कितने मार्बल्स हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मान लेंगे कि let Rahul's marble be x, हम मान लेते हैं कि राहुल के पास एक्स मार्बल हैं, तो हमारे पास कितने होंगे, I have, इससे चार ज्यादा होंगे, तो इसका मतलब हम इसमें फोर ऐड कर देंगे, बस यही हो गया हमारा आंसर। अब हम एज वाले एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल हमारा रहेगा। तो यहाँ पे एग्जाम्पल सेकंड क्या है, Payal is six year younger than Ajay. Payal जो है वो छह साल छोटी है अजय से। यंगर के माने होता है छोटा, ठीक है, ओल्डर के माने होता है बड़ा, तो यहाँ पे यंगर है तो इसीलिए ये छह साल छोटी है। अब यहाँ पे हमको कैसे देखना होता है कि यहाँ पे देखो अजय के लिए तो हमें कुछ नहीं दे रखा है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बोल रखा है कि अजय से ये छह साल छोटी है, तो पायल के लिए तो हमें दे रखा है कि ये छह साल तो छोटी है। तो हम क्या करेंगे, इसकी एज को वेरिएबल लेट करेंगे, जिसके लिए कुछ भी नहीं दे रखा होगा हम उसी के लिए लेट करते हैं। जैसे यहाँ पे राहुल के लिए कुछ नहीं दे रखा था कि इसके पास कितने कंचे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे इसको एक्स लेट किया था। तो अब हम इसको लेट करेंगे वेरिएबल में, तो हम मान लेते हैं यहाँ पे let Ajay's age is equals to Y years. यहाँ पे कोई भी वेरिएबल हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, now Payal's Age is equals to, इससे छः साल छोटी है, इसका मतलब इसमें से छः घटा दें, सी वाई माइनस सिक्स हो जाएगा ईयर्स। यानी अजय की एज अगर यहाँ पे टेन ईयर है तो पायल की एज क्या हो जाएगी, टेन माइनस सिक्स यानी कि फोर ईयर। इसी तरह से अगर अजय की एज ट्वेंटी ईयर्स है तो पायल की कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी माइनस सिक्स यानी कि फोर्टीन। तो यहाँ पे हम y की वैल्यू रखते जाएंगे और हमें आंसर मिलता जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है कि Raman is twice as old as Aman, यानी जितनी अमन की एज है उसकी दुगनी एज जो है वो रमन की है। यहाँ पे ट्वाइस लिखा है, ट्वाइस का मतलब होता है दुगना, थ्राइस लिखा होता है तो तीन गुना, और कभी-कभी इस ट्वाइस की जगह पर लिख देते हैं टू टाइम्स। टू टाइम्स होता है यानी कि दो गुना, थ्री टाइम्स थ्री गुना, फोर टाइम्स फोर गुना। अब यहाँ पे देखो रमन के लिए तो हमें दे रखा है कि इसकी एज ट्वाइस है अमन से, लेकिन अमन के लिए यहाँ पे कुछ नहीं दे रखा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे वेरिएबल अमन को लेंगे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं solution, let Aman's age is equals to x. तो यहाँ पे रमन की एज क्या हो जाएगी, Raman's age is equals to two x, क्योंकि टू ट्वाइस है यानी कि इसमें हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरह से समझ लेते हैं कि अगर अमन की एज टेन ईयर है तो रमन की एज कितनी होगी, टू इंटू टेन यानी कि ट्वेंटी। और अगर अमन की एज फाइव ईयर है तो रमन की हो जाएगी टू इंटू फाइव यानी कि टेन। अब आते हैं हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है Raju's father's age is two years more than three times Raju's age, यानी कि राजू के फादर की जो एज है वो कितनी है, राजू की जो एज होगी उसकी थ्री टाइम्स करेंगे और फिर उसमें टू को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि राजू के एज के बारे में तो कुछ नहीं बोल रखा है, उसके फादर की एज के लिए दे रखा है कि वो थ्री टाइम्स और टू ईयर होगी। यहाँ पे ऐसे समझते हैं, जैसे अगर राजू की एज हम मान लेते हैं टेन ईयर है तो इसके फादर की एज क्या होगी, इसको पढ़ते हैं two years more than three times Raju's age. तो राजू की एज टेन ईयर है तो इसका पहले हम थ्री टाइम करेंगे, थ्री टाइम्स राजूज एज और टू मोर, तो यहाँ पे टू ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा थर्टी प्लस टू यानी कि थर्टी टू। अब इसको हम एक्सप्रेशंस में लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम चूंकि राजूज की एज की कुछ नहीं दे रखा है तो यहाँ पे लिखेंगे Raju's age is equals to x, यहाँ पे लेट कर लेते हैं, let Raju's age is equals to x. तो यहाँ पे इसके फादर की एज क्या हो जाएगी, फादर्स age is equals to three into Raju's age plus two, यानी थ्री एक्स प्लस टू, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है कि Palak's age after five years, यानी पाँच साल के बाद पलक की एज क्या होगी। अब जैसे हम मान लेते हैं कि पलक की एज इस वक्त जो है वो टेन ईयर है, तो पाँच साल के बाद कितनी हो जाएगी, टेन में हम फाइव को ऐड कर देंगे, यानी कि फिफ्टीन ईयर्स की, क्योंकि पाँच साल के बाद वो पाँच साल बड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे present age is equals to x, क्योंकि प्रेजेंट एज के बारे में कुछ नहीं दे रखा है तो हमने उसको एक्स मान लिया। तो यहाँ पे लिखेंगे आफ्टर फाइव ईयर्स, तो फाइव ईयर्स के बाद कितनी हो जाएगी, इसमें हम फाइव को ऐड कर देंगे, एक्स प्लस फाइव। अगर इस वक्त जो है प्रेजेंट में एज फिफ्टीन है तो पाँच साल के बाद ट्वेंटी हो जाएगी। अब आते हैं हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। तो यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल कहता है Poonam's age three years ago. यहाँ पे बोलता था आफ्टर फाइव ईयर्स यानी पाँच साल के बाद, और यहाँ पे थ्री इयर्स एगो यानी तीन साल पहले। अब यहाँ पे देखो, अगर पूनम की एज इस वक्त प्रेजेंट में टेन ईयर है तो तीन साल पहले कितनी होगी, यानी पहले तीन साल छोटी होगी, यानी कि टेन माइनस थ्री तो आ जाएगा सेवन। सिमिलरली अगर यहाँ पे प्रेजेंट एज ट्वेंटी ईयर है तो तीन साल पहले कितनी होगी, ट्वेंटी माइनस थ्री यानी कि सेवनटीन। तो यहाँ पे चूंकि प्रेजेंट एज को नहीं दे रखा है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, present age is equals to, हमने यहाँ पे वेरिएबल ले लिया वाई, प्रेजेंट एज हमारी मान लेते हैं वाई है, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री इयर्स एगो, तीन साल पहले कितनी थी, वाई माइनस थ्री, यानी इसमें से हम थ्री को माइनस कर देंगे। तो ये तो हो गए हमारे एज पर के एग्जाम्पल्स। अब हम कुछ प्राइस पर के एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, क्योंकि डेली लाइफ में हमारी चीज़ें हम सामान वगैरह खरीदते हैं तो उसमें जो प्राइस होता है ना उसके ऊपर। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारा है price of wheat per KG is rupees five less than price of rice per KG. तो यहाँ पे वीट गेहूं यानी गेहूं का जो प्राइस है, अगर हम एक किलो खरीद रहे हैं तो वो पाँच रुपया कम है चावल के प्राइस से। तो जैसे हम यहाँ पे मान लेते हैं कि जो चावल है उनका रेट क्या है हमारा, थर्टी रुपया पर केजी। तो वीट का प्राइस क्या हो जाएगा, थर्टी माइनस फाइव, क्योंकि यहाँ पे वीट जो है वो फाइव रुपीज लेस है राइस के प्राइस से, तो ये थर्टी माइनस फाइव यानी कि ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे राइस के प्राइस के बारे में कुछ नहीं दे रखा है, तो इसका मतलब हम राइस का जो प्राइस है उसको एक्स कंसीडर करेंगे। तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं।
सॉल्यूशन क्या आएगा, price of one KG rice. तो एक किलो चावल की कीमत क्या है, थर्टी रुपीज। सॉरी, यहाँ पे हम एक्स कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे price of one KG wheat ये क्या हो जाएगा, फाइव लेस देन है, यानी कि इससे हम फाइव माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे ये आ जाएगा एक्स माइनस फाइव। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारा किस तरह से, price of oil is five times price of rice, यानी जो राइस का प्राइस है उससे फाइव टाइम्स जो है वो ज्यादा है ऑयल का प्राइस। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम मान लेते हैं कि राइस का प्राइस थर्टी है, तो ऑयल का क्या होगा, फाइव टाइम्स, यानी कि फाइव इंटू थर्टी, तो ये कितना आ जाएगा, वन फिफ्टी। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्राइस ऑफ राइस को एक्स मान लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे price of rice is equals to X. अब प्राइस ऑफ ऑयल क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे price of oil is equals to five times of rice. Rice का प्राइस हमने एक्स माना है तो ये हो जाएगा फाइव इंटू एक्स, जिसको हम फाइव एक्स लिखते हैं। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे ये हमारा एग्जाम्पल रहेगा, speed of bus is ten kilometre per hour more than the speed of truck. Bus की स्पीड जो है वो ट्रक की स्पीड से ज्यादा है, और कितनी ज्यादा है, टेन किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे अगर हम मान लें ट्रक की स्पीड अगर चल रही है फिफ्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, तो बस की स्पीड क्या होगी, फिफ्टी प्लस टेन यानी कि सिक्सटी। इसी तरह से अगर ट्रक की स्पीड जो है वो सेवेंटी है, सेवेंटी किलोमीटर पर आवर, तो बस की स्पीड क्या होगा, seventy plus ten is equals to eighty. ठीक है, तो यहाँ पे हम इसका सॉल्यूशन लिख लेते हैं। अब यहाँ पे बस के लिए तो हमें दे रखा है कि ये टेन किलोमीटर पर आवर ज्यादा होगा, लेकिन ट्रक का नहीं दे रखा, तो हम यहाँ पे ट्रक के स्पीड को वेरिएबल कंसीडर करेंगे। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं let the speed of truck, तो हमने ट्रक की स्पीड क्या मानी, एक्स मान ली, एक्स किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्पीड ऑफ बस, तो बस की स्पीड क्या आ जाएगी, एक्स प्लस टेन।
किलोमीटर पर आवर, क्योंकि ट्रक से 10 किलोमीटर पर आवर स्पीड जो है वो ज्यादा है बस की। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। इंट्रोडक्शन समाप्त। क्वेश्चन नंबर वन, तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर वन में हमारे कई सारे पार्ट्स हैं। इसमें हमारा ए वाला पार्ट ये है और बी वाला पार्ट जो है वो हमारा आगे दे रखा है। हम सारे पार्ट्स करेंगे, ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहता है, आंसर द फॉलोइंग। ए वाला पार्ट दे रखा है, take Sarita's present age to be Y years. तो यहाँ पे हमसे कह रहा है कि पहले ले लो कि सरिता की जो प्रेजेंट एज है वो वाई ईयर्स है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं Sarita's present age is equals to Y years. अब यहाँ पे इस ए वाले पार्ट के भी कई सारे पार्ट दे रखे हैं। तो यहाँ पे पहला पार्ट क्या कहता है, what will be her age five years from now, यानी प्रेजेंट में उसकी एज वाई ईयर्स है तो पांच साल के बाद उसकी एज कितनी होगी। इसको ऐसे समझो, अगर प्रेजेंट में उसकी एज टेन ईयर है तो पांच साल के बाद कितनी एज हो जाएगी, फिफ्टीन ईयर हो जाएगी। क्या किया इसमें, टेन में फाइव को ऐड कर दिया पांच साल के बाद। तो वही चीज यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे ए वाले का आंसर क्या हो जाएगा, Y plus five years. Second part क्या दे रखा है, what was her age three years back, तीन साल पहले उसकी एज कितनी थी। अब अगर प्रेजेंट एज टेन ईयर है तो तीन साल पहले कितनी होगी, टेन में से हम थ्री को माइनस कर देंगे यानी कि सेवन ईयर। तो वही चीज हम यहाँ पे करेंगे। तो सेकंड वाले का आंसर क्या हो जाएगा, y minus three years. Next part में क्या दे रखा है, Sarita's grandfather is six times her age, what is the age of her grandfather. तो उसके ग्रैंडफादर की एज क्या है, सिक्स टाइम हर एज, यानी अगर सरिता की एज टेन ईयर है तो उसके ग्रैंडफादर की एज क्या होगी, ten into six, six into ten यानी कि सिक्सटी ईयर्स। तो यहाँ पे थर्ड वाला लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या करना है, टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लाई, सिक्स टाइम्स लिखा है ना, इसका मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सिक्स इंटू वाई और सिक्स इंटू वाई को हम सिक्स वाई लिखते हैं, six y years. Next part देख लेते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट क्या कहता है, grandmother is two years younger than grandfather, what is grandmother's age. यानी ग्रैंड मदर जो है वो ग्रैंड फादर से दो साल छोटी है यानी यंगर है, तो उसकी ग्रैंड मदर की एज क्या होगी। अब यहाँ पे ग्रैंड फादर की एज सिक्सटी आई है तो इसकी ग्रैंड मदर की एज क्या होगी, सिक्सटी में से हम टू माइनस कर लेंगे क्योंकि टू साल छोटी है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा फिफ्टी एट। तो यहाँ पे क्या करना है हमें चौथे वाले में, ये जो ग्रैंडफादर की एज दे रखी है इसमें से टू माइनस कर देना है, तो ये आ जाएगी ग्रैंड मदर की एज। नेक्स्ट पार्ट हमें क्या दे रखा है, Sarita's father age is five years more than three times Sarita's age, what is her father's age. यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे सरिता की एज हमने मान ली टेन ईयर है, तो यहाँ पे कह रहा है कि पहले तो सरिता की थ्री टाइम्स एज करो, उसमें भी फाइव ऐड करो, तो जो एज आएगी वही उसके फादर की एज है। तो यहाँ पे अगर टेन ईयर है तो इसका पहले हम थ्री टाइम करेंगे, थ्री इंटू टेन हो जाएगा, उसमें फिर हम फाइव ऐड कर देंगे, तो यहाँ पे थ्री इंटू टेन थर्टी हो जाएगा, उसमें फाइव ऐड कर देंगे, thirty plus five thirty five आ जाएगा, तो उसके फादर की एज थर्टी फाइव हो गई। तो यहाँ पे क्या किया, सरिता की एज को यहाँ पे रखा, तो यहाँ पे फादर की एज कितनी हो जाएगी, थ्री इंटू वाई, क्योंकि यहाँ पे सरिता की एज हमने वाई ली है, प्लस फाइव, तो ये हो जाएगा थ्री वाई प्लस फाइव, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ए वाला पार्ट हो गया। अब हम बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो बी वाला पार्ट क्या कहता है, यहाँ पे देखो बी वाला पार्ट हमें दे रखा है the length of a rectangular hall. यहाँ पे हम पहले एक रेक्टेंगुलर हॉल बना लेते हैं। यहाँ पे ये एक रेक्टेंगुलर हॉल है, ठीक है, is four metre less than three times the breadth of the hall, यानी इस हॉल की ये जो लेंथ है ये क्या है, four metre less than three times breadth of the hall, यानी ब्रेथ जो होगी इसकी, उस ब्रेथ का हम थ्री टाइम करेंगे और उसमें से फोर माइनस करेंगे तो हमें लेंथ मिल जाएगी। आगे कहता है what is the length if the breadth is B metres, यानी ब्रेथ हमें दे रखी है, वेरिएबल में दे रखी है लेकिन दे रखी है, बी मीटर दे रखी है, ठीक है। तो इसकी लेंथ क्या होगी, इसकी लेंथ जो है वो बी के टर्म में होगी और कितनी होगी यहाँ पे हम देख सकते हैं थ्री टाइम्स ब्रेथ और लेस देन है ना, तो यहाँ पे फोर माइनस कर देंगे। जब लेस होता है तो फोर माइनस कर देते हैं, मोर होता है तो फिर हम फोर प्लस कर देते हैं, तो यहाँ पे ये इसकी लेंथ हो जाएगी। तो यहाँ पे आंसर भी लिख लेते हैं, किस तरह से लिखेंगे इसका solution, breadth is equals to B, हमने मान लिया ब्रेथ हमें बी दे रखी है, तो लेंथ क्या आ जाएगी, length is equals to three into B minus four, और ये हो जाएगा थ्री बी माइनस फोर, ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम सी वाला पार्ट देख रहे थे, तो सी वाला पार्ट हमें किस तरह से दे रखा है, a rectangular box has height H centimetre. यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर बॉक्स है, रेक्टेंगुलर बॉक्स हमारा किस तरह से होगा, इस तरह से, जिसकी हाइट भी दे रखी है तो इसका मतलब ये क्यूबॉइड टाइप का होगा, इस तरह से।
तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो है ये हाइट होती है और ये जो है ये ब्रेथ होती है और ये जो है ये लेंथ होती है। तो हमें दे क्या रखा है, हाइट दे रखा है। आगे कहता है its length is five times the height and breadth is ten centimetre less than the length. तो यहाँ पे कहता है कि जो लेंथ है वो हाइट की फाइव टाइम्स है और जो ब्रेथ है वो लेंथ से टेन सेंटीमीटर छोटी है। आगे कहता है express the length and the breadth of the box in terms of height. तो हमें हाइट के टर्म्स में लेंथ और ब्रेथ फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं। सी वाला गिवन हाइट, हाइट हमें क्या दे रखी है, एच सेंटीमीटर, ठीक है। तो लेंथ क्या आ जाएगी, लेंथ हमारी आ जाएगी, यहाँ पे क्या दे रखा है, फाइव टाइम्स दी हाइट, यानी कि फाइव टाइम्स हाइट, तो ये हो जाएगा फाइव एच सेंटीमीटर। ब्रेथ क्या आ जाएगी, ब्रेथ आ जाएगी हमारी, ब्रेथ क्या दे रखी है, ten centimetre less than length, length हमारी फाइव एच है तो इससे टेन सेंटीमीटर लेस है, तो ये आ जाएगा हमारा ब्रेथ। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं, डी वाला। तो डी वाला पार्ट क्या दे रखा है, मीना, बीना और लीना जो है वो पहाड़ चढ़ रही है, पहाड़ के ऊपर सीढ़ियां बनी होंगी उनके ऊपर चढ़ रही है। पहले हम यहाँ पे ऐसे पहाड़ बना लेते हैं इस तरह से, और हम मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पे ऐसे सीढ़ियां बनी हुई हैं, ठीक है, तो इस पे चढ़ रही हैं। आगे कहता है कि Meena is at step S, तो मीना जो है वो स्टेप एस पे है। हम मान लेते हैं कि ये जो है वो स्टेप एस है, तो यहाँ पे कौन है, मीना है। और आगे क्या कहता है, Beena is eight steps ahead and Leena is seven steps behind. Beena जो है वो आठ स्टेप मीना से ज्यादा है, तो यहाँ पे ये अगर एस है तो बीना कहाँ होगी हमारी, यहाँ पे होगी, क्योंकि ये एट स्टेप्स आगे है तो ये आगे होगी। और ये क्या होगा हमारा, एस में एट ऐड कर देंगे, यानी ये जो स्टेप होगा ना ये एस प्लस एट होगा। और लीना कहाँ है, सेवन स्टेप्स बिहाइंड यानी पीछे है, तो हम मान लेते हैं यहाँ कहीं पे लीना होगी। और ये कौन, इस स्टेप का क्या नाम होगा, एस माइनस सेवन, यानी जो एस दे रखा होगा एस में से हम सेवन माइनस कर देंगे तो ये पता चल जाएगा कि ये कौन सा स्टेप है। आगे कहता है where are Beena and Meena, तो बीना और मीना कहाँ है, यहाँ पर हमने सारी चीजें लिख ली है। देखो लीना हमारी कहाँ पे, एस माइनस सेवन स्टेप पे, मीना एस पे है और बीना एस प्लस एट पे है। तो यहाँ पे हम डी का सॉल्यूशन लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे Beena is equals to S plus eight steps.
बीना जो है इतने स्टेप्स पर है और मीना कहाँ है, मीना एस स्टेप्स पर है और लीना यहाँ पे एस माइनस सेवन स्टेप्स पर है। ठीक है, आगे कहता है कि the total number of steps to the hill top is ten less than four times what Meena has reached. जहां पे मीना है, ठीक है, इसका फोर टाइम्स करें और उसमें से टेन माइनस कर दें तो हमारे पास टोटल स्टेप्स इतनी होंगी। कोई सीढ़ी है ना, तो उसमें कितने स्टेप्स हैं, इसका हम फोर टाइम्स करें और टेन माइनस कर दें। आगे कहता है express the total number of steps using S. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स। तो क्या आएंगे हमारे, जहां पे मीना है और मीना कहाँ पे एस स्टेप पे है, तो ये हो जाएगा फोर इंटू एस, क्योंकि फोर टाइम करना है, माइनस टेन क्योंकि टेन लेस है। यहाँ पे ये चीज देख रखेंगे कि अगर लेस दे रखा है तो माइनस कर देंगे, मोर दे रखा होगा तो प्लस कर देंगे, और यहाँ पे टाइम्स अगर दे रखा होगा तो वेरिएबल में उसी नंबर से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये क्या आ जाएगा, फोर एस माइनस टेन। तो टोटल इतने स्टेप्स हैं, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट हमें क्या दे रखा है, ई वाला। तो ई वाला पार्ट क्या कहता है, a bus travels at V kilometre per hour. Per hour का मतलब होता है एक घंटे में, एक घंटे में कितना ट्रेवल कर लेती है, वी किलोमीटर। यहाँ पे वी जो है वो वेरिएबल दे रखा है। It is going from Daspur to Bispur, ये दसपुर से बीसपुर जा रही है। After the bus has travelled five hours, पांच घंटे बस ने ट्रेवल किया। Bisapur is still twenty kilometre away, Bisapur फिर भी जो है वो ट्वेंटी किलोमीटर दूर है। What is the distance from Daspur to Bispur, express it using V. तो हमें डिस्टेंस बतानी है दसपुर और बीसपुर के बीच में। तो हम मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पे जो है वो दसपुर है और यहाँ कहीं पे जो है वो बीसपुर है, ठीक है। और यहाँ से बस चली और कितना चली, ये we kilometre per hour की स्पीड से चल रही है, यानी एक घंटे में, एक आवर में वी किलोमीटर चल जाती है। और कितनी देर चली है, after the bus has travelled five hours. Five hours में कितनी दूर चलेगी ये, five hours is equals to five को वी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव इंटू वी, ये हो जाएगा फाइव वी किलोमीटर।
तो पाँच घंटे में वो इतना किलोमीटर चली है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम मान लेते हैं पाँच किलोमीटर चलने के बाद यहाँ पे आ गई बस। तो यहाँ पे जब बस आ गई तो यहाँ पे कितना डिस्टेंस इसने कवर कर लिया, फाइव we. तो ये हो जाएगी फाइव we. और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो हमें दे रखी है, कहता है कि बीसपुर is still twenty kilometre away. तो यहाँ से बीस किलोमीटर जो है वो बीसपुर है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी किलोमीटर और इस तरह से, ठीक है। अब हमसे पूछ रहा है कि दसपुर से बीसपुर की डिस्टेंस क्या है, तो डिस्टेंस हमारी क्या होगी, जो यहाँ से यहाँ तक की टोटल होगी, और टोटल क्या होगी, इसको इसके साथ ऐड कर देंगे, तो ये टोटल डिस्टेंस क्या आ जाएगी, five B plus twenty kilometre. तो अब इसको हम इस तरह से लिख भी लेते हैं प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन। तो यहाँ पे लिखेंगे हम distance travelled in one hour. तो एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल, ट्रेवल करता है, वी किलोमीटर, ठीक है। आगे लिखेंगे distance travelled in five hours. तो फाइव आवर्स में कितना डिस्टेंस कवर कर लिया, फाइव वी किलोमीटर. यहाँ पे हमने देखा। Therefore distance between Daspur to Bispur, यहाँ पे एंड लगाएंगे, बीसपुर क्या आ जाएगी हमारी, इन दोनों को इसको ट्वेंटी के साथ ऐड करेंगे, ये डिस्टेंस आएगी total five B plus twenty kilometre. यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, change the following statements using expression into statements in ordinary language. Ordinary language में हमें स्टेटमेंट्स को लिखना है। यहाँ पे एग्जाम्पल भी दे रखा है कि किस तरह से given Salim score R runs in a cricket match. हमें दे रखा है कि सलीम ने जो है वो आर रन्स बनाए हैं और Nalin score R plus fifteen runs, और नलीन ने जो है वो इतने स्कोर बनाए हैं। तो इसको ऑर्डिनरी लैंग्वेज में कैसे लिखेंगे, in ordinary language Nalin scores fifteen runs more than Salim. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सलीम के अगर स्कोर आर हैं तो नलीन का आर प्लस फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन ज्यादा है सलीम से। तो यही हमारी ऑर्डिनरी लैंग्वेज है। तो अब हम ए वाला पार्ट देख लेते हैं। तो ए वाला पार्ट क्या दे रखा है, a notebook cost rupees P, a book cost rupees three P. Three P का मतलब होता है थ्री इंटू पी। तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर नोटबुक की कॉस्ट पी है तो बुक की कॉस्ट क्या है, थ्री टाइम्स पी है, और पी किसकी कॉस्ट है, नोटबुक की। तो इसका मतलब बुक की कॉस्ट क्या होगी, थ्री टाइम्स होगी नोटबुक के। तो यहाँ पे ए का जो आंसर आएगा वो किस तरह से हम लिखेंगे, a book cost 3 times the cost of a notebook. तो नोटबुक की कॉस्ट का 3 टाइम्स है। बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो बी वाला क्या कहता है, Tony puts Q marbles on the table. Tony ने जो है वो क्यू मार्बल्स पुट कर दिए हैं टेबल पे। तो हम मान लेते हैं यहाँ कहीं पे इस तरह से टेबल है, इसके ऊपर कुछ मार्बल्स हैं जिसको क्यू मान लिया है। आगे कहता है कि he has 8 Q marbles in this box. तो बॉक्स में जो है वो 8 क्यू मार्बल्स हैं। ये बॉक्स हम मान लेते हैं, इसमें 8 क्यू हैं। 8 क्यू का मतलब क्या हुआ कि अगर टेबल पर 2 मार्बल्स रखी हैं तो बॉक्स में कितनी होंगी, 16 होंगी। तो यहाँ पे ये क्या हो रहा है, 8 टाइम्स क्यू, और क्यू हमारा क्या दे रखा है, जो मार्बल्स टेबल पे पुट है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बॉक्स में जो टेबल पे मा-, मार्बल्स रखी हैं उनका 8 टाइम्स है। ठीक है, इस तरह से हम समझ सकते हैं। इस तरह से याद रखेंगे कि यहाँ पे ये जो दे रखा होगा उसको हम क्या करेंगे, बाद में लिखेंगे। तो यहाँ पे बी वाला लिख लेते हैं। तो बी वाला क्या आ जाएगा हमारा, Tony's box contains 8 times the marbles on the table. तो जो टेबल पर मार्बल्स रखी हैं उसका 8 टाइम्स जो है वो उसके बॉक्स में है। सी वाला क्या दे रखा है, our class has N students, the school has two N students. मेरी क्लास में एन स्टूडेंट्स हैं और पूरे स्कूल में टू एन स्टूडेंट्स हैं। तो अगर इसको हिंदी में समझें तो पूरे स्कूल में मेरी क्लास के 20 टाइम्स स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, तो इसको हम किस तरह से लिखेंगे, यहाँ पे सी वाला, number of students in school is 20 times that of our class. तो हमारी क्लास में जितने हैं उसका 20 टाइम्स स्कूल में है। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। तो नेक्स्ट वाला क्या दे रखा है, Jaggu is Z year old. Jaggu जो है वो जेड ईयर ओल्ड है। His uncle is four Z years old.
उसका अंकल जो है वो कितना है, फोर जेड, फोर का जेड से मल्टीप्लिकेशन किया, यानी अगर जग्गू की एज टेन ईयर है तो उसके अंकल की एज कितनी होगी, फोर इंटू टेन यानी कि forty year. And his aunt is four Z minus three years old, तो उसकी आंट क्या होगी, फोर जेड माइनस थ्री, यानी अंकल की एज से तीन साल छोटी है, और छोटे के लिए क्या लगता है, यंगर लगता है, और जब मल्टीप्लिकेशन होता है तो उसमें टाइम्स लगता है। तो इस तरह से हम चीजें याद रखेंगे कि यहाँ पे हम क्या इस्तेमाल करेंगे कि जेड जो है वो जग्गू की एज है, तो अंकल की एज क्या हो जाएगी, फोर टाइम्स जग्गू एज। और दूसरा क्या दे रखा है, क्योंकि यहाँ पे दो चीजें दे रखी हैं, दूसरी चीज क्या लिखेंगे, aunt is three years younger than uncle. ठीक है, तो इस तरह से टुकड़ों में हम बांट के लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम जग्गूज एज, जग्गू की एज हमारी कितनी दे रखी है, जेड ईयर्स, ये डी वाले का आंसर रहेगा। और अंकल्स की एज कितनी दे रखी है, uncle's age is equals to four Z years. और आंट की जो एज दे रखी है वो कितनी दे रखी है, aunt age is equals to four Z minus three. तो ये सारी चीजें हमें दे रखी हैं। अब इसको हम देख के कैसे पढ़ पाएंगे कि यहाँ पे uncle's age is four times Jaggu's age and aunt is three years younger than uncle, यही हमारा सेंटेंस बन रहा है, तो इसी को हम लिख लेंगे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा Jaggu's uncle is four times older. जो अगर कोई बड़ा होता है, क्योंकि यहाँ पर अंकल बड़े होंगे तो बड़े के लिए ओल्डर लगता है, older than Jaggu and Jaggu aunt is younger than his uncle. तो जग्गू की आंट जो है वो यहाँ पे थ्री इयर्स भी लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे तीन लिखा है, three years younger than uncle, तो उसकी आंट जो है वो तीन साल अंकल से छोटी है। तो ये हो जाएगा डी वाले का आंसर। अब यहाँ पे नेक्स्ट हमें दे रखा है ई वाला, तो ई वाला किस तरह से दे रखा है, in an arrangement of dots there are R rows, each row contains five dots. तो पहले तो ये समझ लें कि ये क्वेश्चन कह क्या रहा है। तो क्या कह रहा है कि यहाँ पे आर रो हैं, ठीक है, और हर एक रो में पाँच डॉट है। तो हम मान लेते हैं कि यहाँ पे पहली रो है, पहली रो में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि फाइव डॉट्स हैं। और इस तरह की कितनी रो हैं, आर रो हैं। तो यहाँ पे सेकंड रो में भी फाइव होंगे, one two three four five. और इस तरह से अगर हम देखें तो आर रो में जो आर्थ रो होगी उसमें भी फाइव डॉट्स होंगे। अब यहाँ पे ऐसा समझो, जब हम टेबल पढ़ते हैं टू थ्री जा सिक्स, तो वहां पे हम क्या बेसिकली करते हैं, two plus two plus two, यानी थ्री टाइम्स करते हैं टू को। तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन जो है वो बेसिकली एक स्पेशल केस होता है एडिशन का। अब जैसे हम कोई भी टेबल पढ़ते हैं थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन होता है, तो यहाँ पे क्या किया गया है कि थ्री को नाइन टाइम्स ऐड किया गया है, ठीक है। तो अब इसी तरह से यहाँ पे पांच डॉट है, यहाँ पे पांच डॉट है, यहाँ पे पांच डॉट है, तो टोटल डॉट कितनी हो जाएंगी, फाइव प्लस फाइव प्लस, यहाँ पे पांच, यहाँ पे पांच, यहाँ पे इस तरह से आर टाइम्स हमें ऐड करना है। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, फाइव को आर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। जब टाइम्स आ जाता है तो वहां पे मल्टीप्लिकेशन आता है। तो यहाँ पे ये फाइव टाइम्स आर है, तो इसको हम लिख सकते हैं फाइव आर. तो टोटल डॉट्स जो है वो फाइव आर हैं। तो अब अगर हम इसको देखें तो टोटल डॉट्स क्या है, आर के फॉर्म में है। इसका मतलब ये हुआ कि total dots is five times number of row, क्योंकि यहाँ पे आर जो है वो नंबर ऑफ रो है। तो इसको हम कैसे लैंग्वेज में लिखेंगे, यहाँ पे आंसर हो जाएगा ई वाले का, ये हो जाएगा the total number of dots is five times the number of rows. तो जो रो हैं उनका फाइव टाइम्स होगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर थ्री में बेसिकली हमारे तीन पार्ट्स हैं। एक पार्ट हमारा ये है और दो पार्ट्स जो हैं वो हमने इधर लिख रखे हैं। हम यहाँ पे सारे पार्ट्स करेंगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पे ए वाले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। ए वाला पार्ट क्या कहता है, given Munnu's age to be X years. हमें ये दे रखा है कि मुन्नू की एज जो है वो एक्स ईयर्स है। यहाँ पे कहता है कि can you guess what x minus two may show. तो हमसे कह रहा है कि क्या आप गेस कर सकते हैं कि एक्स माइनस टू क्या शो कर रहा है। आगे हिंट भी दे रखा है कि think of Munnu's younger brother. अब एक चीज देखो, जैसे हम मान लेते हैं कि मुन्नू की एज जो है वो टेन ईयर है, तो अगर मुन्नू के घर में देखा जाए तो टेन ईयर में से अगर हम टू ईयर माइनस करें तो ये क्या बचेगा, एट ईयर। तो टेन ईयर और एट ईयर में कुछ खास फर्क तो है नहीं, दो साल का फर्क है। तो फैमिली में मुन्नू का ये कौन हो सकता है, या तो भाई होगा या तो बहन होगी। लेकिन चूंकि यहाँ पे हिंट में कह रखा है कि भाई के बारे में सोचना है तो ये भाई होगा।
एक्स माइनस टू जो है वो भाई होगा। आगे कहता है कि can you guess what x plus four may show what three x plus seven may show. हम मान लेते हैं मुन्नू की एज टेन ईयर है, तो अगर टेन में हम फोर ऐड करें तो ये क्या हो जाएगा, फोर्टीन। तो इसका मतलब क्या हुआ कि फोर्टीन जो है वो इससे चार साल बड़ा है, तो चार साल बड़ा कौन हो सकता है, एज डिफरेंस फोर इयर्स है, इसका मतलब ये भी जो है वो या तो बहन होगी या तो भाई होगा। आगे कहता है कि थ्री एक्स प्लस सेवन, यानी कि अगर हम टेन लें तो यहाँ पे रख के देखते हैं three into ten plus seven, ये हो जाएगा थर्टी प्लस सेवन और ये आ जाएगा थर्टी सेवन। अब अगर मुन्नू की एज टेन ईयर है तो उसके घर में थर्टी सेवन ईयर एज किसकी हो सकती है, उसके भाई बहन की तो हो नहीं सकती क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन ईयर्स का फर्क है। और उसके ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर की भी नहीं हो सकती क्योंकि उनके मुकाबले ये कम है, क्योंकि मुन्नू की एज अगर टेन ईयर है तो उसके ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर की एज सिक्सटी या सेवेंटी होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये थर्टी सेवन एज उसके या तो फादर की होगी या फिर मदर की होगी। तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन हो जाएगा, ए वाले का पहले लिखेंगे हम मुन्नूज एज। मुन्नू की एज हमें क्या दे रखी है, एक्स ईयर्स। आगे क्या दे रखा है, एक्स माइनस टू, हमें इसको गेस करना है और हमें हिंट में दे रखा है कि यंगर ब्रदर के बारे में सोचना है, तो यहाँ पे तो हिंट ही को लिख देंगे हम, यंगर ब्रदर। ठीक है, उसके बाद में कहता है एक्स प्लस फोर, तो एक्स प्लस फोर क्या हो सकता है, ये हमारा ओल्डर ब्रदर हो सकता है, ओल्डर ब्रदर। यंगर माने छोटा होता है, ओल्डर माने बड़ा। ब्रदर हो सकता है या फिर सिस्टर भी हो सकता है, सिस्टर। उसके बाद में दे रखा है थ्री एक्स प्लस सेवन, तो थ्री एक्स प्लस सेवन क्या हो सकता है, या तो मुन्नू का जो है फादर होगा या फिर मुन्नू की मदर होगी, मुन्नूज फादर या फिर मदर। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो बी वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, given Sara's age today to be y years. यहाँ पे हमें दे रखा है कि सारा की एज जो है वो आज कितनी है, वाई ईयर्स है। Think of her age in the future और इन दी पास्ट। तो हमें उसकी एज फ्यूचर और पास्ट में सोचनी है। What will the following expressions indicate. यहाँ पर ये हमारे कुछ एक्सप्रेशंस दे रखे हैं और हमसे पूछ रहा है कि ये एक्सप्रेशंस क्या इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे पहले हम बी वाला पार्ट लिख लेते हैं। अब देखो, हम मान लेते हैं सारा की एज हमें क्या दे रखी है, Sara's present age is equals to y years.
अब y यहाँ पर तो वेरिएबल है, यानी कुछ भी हो सकता है, तो हम मान लेते हैं कि सारा की एज जो है इस वक्त एग्जाम्पल के लिए समझाने के लिए 15 ईयर्स है, ठीक है। तो अब अगर इससे पूछें कि पाँच साल के बाद इसकी एज क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे पाँच साल के बाद जो एज होगी वो 15 प्लस फाइव यानी कि 20 हो जाएगी, क्योंकि अगर प्रेजेंट एज 15 है तो नेक्स्ट ईयर कितनी हो जाएगी, 16 एज हो जाएगी, उसके नेक्स्ट ईयर 17 हो जाएगी। इस तरह से फाइव ईयर्स के बाद 20 एज हो जाएगी। और ये तो फ्यूचर हो गया, फ्यूचर में एज हमारी 20 हो जाएगी पाँच साल के बाद। और अगर पास्ट में पूछें यानी पाँच साल पहले वो कितनी एज की थी, तो हम क्या करेंगे, 15 में से 5 माइनस कर देंगे यानी कि 10 ईयर। तो पाँच साल पहले जो है वो 10 ईयर की थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि फ्यूचर के लिए हमें क्या करना पड़ता है, एडिशन करना पड़ता है, और पास्ट के लिए हमें सब्ट्रैक्शन करना पड़ता है। इसी तरह से अगर इसको हम मल्टीप्लाई कर दें, यानी इस वक्त 15 ईयर है तो अगर हम इसको दो गुना कर दें तो ये भी फ्यूचर में पहुंच जाएगी, ये 30 ईयर, यानी 15 साल के बाद जो है वो उसकी एज क्या हो जाएगी, 30 ईयर। और इसी तरह से अगर हम 15 को 3 से डिवाइड कर दें तो ये क्या आ जाएगा, 5 ईयर्स। तो ये कम हो गया प्रेजेंट एज से, ये ज़्यादा हो गया। तो फ्यूचर के लिए एडिशन और मल्टीप्लिकेशन होता है, पास्ट के लिए सब्ट्रैक्शन और डिवीजन होता है। तो यहाँ पे हम इसके बारे में ये इस तरह से सोच सकते हैं कि फ्यूचर क्या होगा और पास्ट क्या होगा। अब आते हैं हम जो एक्सप्रेशंस दे रखे हैं उनके ऊपर। तो यहाँ पे ये जो दे रखा है ये क्या दे रखा है, y प्लस सेवन। अब यहाँ पे ये एडिशन दे रखा है, तो एडिशन कहाँ जाता है, फ्यूचर में, तो ये हो जाएगा फ्यूचर एज। इसी तरह से यहाँ पे ये क्या दे रखा है, y माइनस थ्री, यहाँ पे ये माइनस थ्री दे रखा है, तो माइनस के लिए क्या होता है, पास्ट, तो यहाँ पे हो जाएगा पास्ट एज। नेक्स्ट यहाँ पे क्या दे रखा है, y plus four one by two, यहाँ पे भी एडिशन दे रखा है, तो इसका मतलब ये क्या होगा, फ्यूचर एज। तो यहाँ पे y plus four one by two, ये क्या होगा, फ्यूचर एज। सिमिलरली यहाँ पे ये क्या दे रखा है, सब्ट्रैक्शन, तो यहाँ पे y minus two one by two, ये क्या हो जाएगा, पास्ट एज। तो यहाँ पे इस तरह से हम फ्यूचर और पास्ट एज देख सकते हैं। अब आते हैं हम सी वाले पार्ट पे। तो सी वाला पार्ट में क्या दे रखा है, given N students in the class like football. ये हमें दे रखा है कि एन स्टूडेंट जो है वो किसी क्लास में उसको फुटबॉल पसंद है। वाट में टू एन सो, तो टू एन स्टूडेंट क्या शो करेंगे, वाट में एन बाई टू शो, यानी एन बाई टू स्टूडेंट्स क्या शो करेंगे। और यहाँ पे हिंट दे रखा है think of games other than football. अब इसको ऐसे देखो, अगर किसी क्लास में टेन स्टूडेंट्स को फुटबॉल पसंद है, ठीक है, फुटबॉल पसंद है। तो टू एन क्या हो जाएगा, यानी कि टू इंटू टेन ये हो जाएगा ट्वेंटी। अब यहाँ पे ये ट्वेंटी जो है वो टेन से ज़्यादा है और टेन को अगर फुटबॉल पसंद है तो ऐसा कोई गेम होगा जिसको ट्वेंटी लोग पसंद करते हैं, यानी कि ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। तो ऐसा कौन सा होता है? क्रिकेट। क्रिकेट एक ऐसा गेम है जो ज़्यादा लोगों को पसंद आता है। और इसी तरह से अगर इस, इसको हमने चूंकि ये एन है हमारा, n is equals to ten लिया है, तो यहाँ पे टेन अपॉन टू यानी कि फाइव। अब अगर कोई गेम ऐसा है जिसको फाइव स्टूडेंट्स जो है वो पसंद करते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो फुटबॉल से भी कम पॉपुलर है, क्योंकि इसको कम लोग पसंद कर रहे हैं। तो इस तरह के गेम कौन से हो सकते हैं? बास्केटबॉल हो सकता है, वॉलीबॉल हो सकता है, हॉकी हो सकता है। ये गेम्स ऐसे होते हैं जिसको लोग कम पसंद करते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे बास्केटबॉल, बास्केटबॉल। तो यहाँ पे आंसर लिख लेते हैं हम सी वाले का। तो यहाँ पे लिखेंगे हम फुटबॉल लवर। तो फुटबॉल कितने लोग को पसंद है? एन, ये हमें दे रखा है। और यहाँ पे लिखेंगे हम cricket lover is equals to two N basketball lover is equals to N by two. यहाँ पे कोई और भी गेम ले सकते हैं, ये हमने अपनी तरफ से ये दो गेम लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई यहाँ पे कैरम ले सकता है या फिर यहाँ पे कैरम ले सकता है। तो इस तरह से हम कोई भी गेम ले सकते हैं। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।